इंदौर की खान नदी और शहर के नालों के गंदे पानी से शिप्रा हर जगह मैली हो रही है। कई कॉलोनियों और व्यावसायिक संस्थानों का गंदा पानी नालों से होकर शिप्रा में जा रहा है। स्थिति यह है कि सदावल ट्रीटमेंट प्लांट में भेजा गया गंदा पानी ट्रीटमेंट के बाद फिर शिप्रा में ही छोड़ा जा रहा है। महाकाल की नगरी में धार्मिक पर्वों पर देश भर से आए श्रद्धालु शिप्रा में स्नान और पूजन अर्चन करते हैं। जल प्रदूषण के कारण आम लोगों को और श्रद्धालु और साधु संतों में शासन की छवि धूमिल हो रही है। यह शब्द उस रिपोर्ट के हैं जो मप्र प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने अपने सर्वे के बाद उज्जैन नगर निगम आयुक्त को भेजी है। बोर्ड के क्षेत्रीय कार्यालय के विशेषज्ञों ने उनतीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस और चार जनवरी दो हज़ार बाईस को शहर में शिप्रा नदी का निरीक्षण कर वास्तु स्थिति की जानकारी जुटाई है। इस निरीक्षण में शिप्रा में कहां-कहां गंदा पानी मिल रहा है, इसकी रिपोर्ट तैयार की गई है। बोर्ड ने यह रिपोर्ट निगम आयुक्त को भेजी है। रिपोर्ट में शिप्रा को जल प्रदूषण से बचाने के लिए सुझाव भी दिए गए हैं। बोर्ड का कहना है कि शिप्रा के समीप आवासीय क्षेत्रों तथा अन्य व्यावसायिक गतिविधियों से उत्पन्न जल प्रदूषण पर नियंत्रण एवं निगरानी की आवश्यकता है। क्षेत्रीय अधिकारी हेमंत तिवारी के अनुसार रिपोर्ट पर जिला प्रशासन और नगर निगम ने काम शुरू कर दिया है। जल्द ही इस जल प्रदूषण से मुक्ति मिलने की उम्मीद की जा रही है।
और डाइवर्सन के बाद ये कलिया देह पे जाके इंटरसेप्शन डाइवर्सन के बाद मिलती है। दूसरी चीज़ इसमें ये है कि जो अपने यहाँ नागझरी और मक्सी रोड इंडस्ट्रियल एरिया है, यहाँ पर जो मैक्सिमम यूनिट्स हैं वो सभी एयर पॉल्यूटिंग प्रकृति के हैं, वायु प्रदूषण प्रकृति के, और वाटर पॉल्यूटिंग जो यूनिट्स हैं वो उनका परसेंटेज काफ़ी कम है। तो हम और दूसरी चीज़ इन पर सतत निगरानी की जाती है ये किसी तरह से डिस्चार्ज ना कर पाएँ। साथ ही जो यहाँ पर एस टी पी का काम चल रहा है, सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट, एक सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट जो है सदावल, that is in operating condition, दूसरे वाला का काम काफ़ी हो गया है और I think within short whiles वो कंप्लीट हो जाएगा। और इन दोनों के बनने के बाद जो नालों से थोड़ा बहुत जो ओवरफ्लो होता है वो टोटली बंद हो जाएगा।